नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। राजनीति के अंदर एक शब्द हुआ करता है जिसे कहते हैं प्रेशर पॉलिटिक्स, यानी कि दबाव की राजनीति। खासकर जो छत्रप होते हैं, यानी कि ऐसे नेता जिनकी अपनी किसी विशेष इलाके में पहचान होती है, किसी विशेष इलाके में, किसी विशेष समुदाय में, किसी विशेष जाति में, किसी विशेष क्षेत्र में जिनकी पकड़ हुआ करती है, जिनकी फॉलोइंगशिप होती है, वो छत्रप कहे जाते हैं और वो प्रेशर पॉलिटिक्स खासकर छत्रप अपनाया करते हैं। आपसे सारी बात का जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि आजकल rao inderjit singh यानी कि राजा बाबू, गुरुग्राम के सांसद, छठी बार के सांसद, यानी कि देश की संसद में छठी बार पहुंचे, हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री रहे स्वर्गीय चौधरी वीरेंद्र सिंह के बेटे, राव वीरेंद्र सिंह के बेटे rao inderjit singh 6 बार सांसद बन चुके हैं, कांग्रेस से भी और भारतीय जनता पार्टी से भी, 3 बार कांग्रेस से और 3 बार ही भारतीय जनता पार्टी से। लंबा अरसा उनका बीता, राजनीति उन्होंने की कांग्रेस की, और अब वो पिछले लगभग 11 साल से भारतीय जनता पार्टी में है। 2014 के लोकसभा चुनाव से पहले rao inderjit singh भारतीय जनता पार्टी में आ गए थे। जब तक rao inderjit singh कांग्रेस में रहे, 2004 से 2014 की सरकार थी, कांग्रेस गवर्नमेंट थी, सरदार मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे और उस सरकार के अंदर भी rao inderjit singh सेंट्रल गवर्नमेंट में मिनिस्टर थे, राज्य मंत्री। और अब जब भारतीय जनता पार्टी में आए, BJP की सरकार है, मोदी पार्ट 3 की सरकार है, तो लगातार तीसरी बार यहाँ भी वजीर हैं। लेकिन उनके दिल में एक दर्द है, टीस है, चुभन है, जो कई बार सामने आती है। अभी परसों भी आ रही थी। वो अपने लोकसभा क्षेत्र के डहीना गांव में थे और वहां कह रहे थे कि मेरे से कम तजुर्बे वाले नेता को, मेरे से छोटे नेता को कैबिनेट मंत्री बना दिया सेंट्रल गवर्नमेंट में। इशारा था मनोहर लाल की तरफ। मैं आपसे बात कर रहा था प्रेशर पॉलिटिक्स वाली। जब वो कांग्रेस के अंदर हुआ करते थे तो उस समय वो हरियाणा के नेताओं को कोई खास भाव नहीं दिया करते थे। भूपेंद्र सिंह हुड्डा मुख्यमंत्री थे और उनसे उनकी तनातनी रहती थी। Rao inderjit singh भारतीय जनता पार्टी में आ गए। भारतीय जनता पार्टी में भी आकर के जो उनका सीधा टांका भिड़ा, सीधे तार उनके जो भिड़ते हैं वो मोदी से भिड़ते हैं, अमित शाह से भिड़ते हैं, नितिन गडकरी से भिड़ते हैं, यानी कि सेंट्रल लीडरशिप। इवन हरियाणा के मुख्यमंत्री चाहे मनोहर लाल थे और चाहे अब नायब सैनी हैं, इनके साथ तो मंच साझा करना भी rao inderjit singh बहुत ज़्यादा लगता है पसंद नहीं करते।
नायब सिंह सैनी राव इंद्रजीत सिंह के लिए जब वोट मांगने गए, मैंने कई मर्तबा आपने भी देखा होगा, तो राव इंद्रजीत सिंह उन सभाओं तक में नहीं हुआ करते थे। लोकसभा चुनाव जब हो गया, अभी 2024 वाला चुनाव परिणाम आ गया, राव इंद्रजीत सिंह मंत्री बन गए, सरकार के अंदर राज्य मंत्री की उन्होंने शपथ ले ली। लेकिन जब मैं आपको बता रहा हूं कि उनमें टीस है, चुभन है, वो उनकी कहीं ना कहीं गाय बगाए सामने आ रही है। और केवल अकेले खुद नहीं, वो पहला बयान दिया था चौधरी धर्मवीर सिंह ने, जो भिवानी के सांसद हैं। और भिवानी के सांसद धर्मवीर को आप मान लें कि राव इंद्रजीत सिंह का ही एक साया है वो। राव इंद्रजीत सिंह के सहारे ही कहा जाता है कि वो सांसद की जो हैट्रिक बनी है उसमें राव इंद्रजीत सिंह की बड़ी भूमिका है, बहुत बड़ा योगदान है। और राव इंद्रजीत सिंह के साये के रूप में, उनके हम साये के रूप में चौधरी धर्मवीर बात करते हैं। और चौधरी धर्मवीर ने कहा था कि राव इंद्रजीत सिंह को मंत्री बनाया गया, जो राज्य मंत्री बनाया जाना, वो उन्होंने कहा कि उनको कैबिनेट मिनिस्टर तो बनाया जाना चाहिए था। और राव इंद्रजीत सिंह ने क्या कहा? राव इंद्रजीत सिंह बोले कि मैं ऐसा नेता हूं जिसका सबसे बड़ा रिकॉर्ड बन जाएगा भारत सरकार के अंदर बतौर राज्य मंत्री काम करने का। तो ये सारी बातें हैं जो बताती हैं कि राव इंद्रजीत सिंह कहीं ना कहीं इस बात को लेकर के उनके दिल में है कि उनके साथ में जो मिला वो काफ़ी नहीं है, इतना नहीं है, इससे ज़्यादा मिलना चाहिए था। और इसके बदले में अब वो हरियाणा विधानसभा की तरफ देख रहे हैं। राव इंद्रजीत सिंह सोच रहे हैं, क्योंकि अब की बार जो चुनाव होना है 2024 का विधानसभा का, बहुत अलग टाइप का चुनाव होगा ये। एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी अपने 10 साल के राज जो उनका चल रहा है उसको बचाने के लिए चुनाव मैदान में उतरेगी, तो दूसरी तरफ कांग्रेस पूरे हाथ पैर मार रही है कि किसी प्रकार से अब वापसी 10 साल का सूखा खत्म हो। इंडियन नेशनल लोकदल भी बहुजन समाज पार्टी के साथ समझौता करके अभय सिंह चौटाला भी चुनाव मैदान में उतरे हुए हैं। किसको डेंट देंगे, कितना देंगे भी देखना होगा, कांग्रेस को या BJP को। इसके बाद में जो और पार्टियां हैं, चाहे आम आदमी पार्टी है, भीम आर्मी है, दुष्यंत चौटाला है, उनकी तरफ भी देखा जाएगा। खैर, मैं आपसे बात कर रहा हूं राव इंद्रजीत सिंह की, और मैं आपको बता रहा था कि राव इंद्रजीत सिंह को पता है कि अब जो चुनाव 2024 का है उसके अंदर एक एक विधानसभा सीट की जरूरत पड़ेगी, और इसलिए निगाहें टिकाए हैं राव इंद्रजीत सिंह अपने समर्थक नेताओं को आगे बढ़ाने के लिए। गुरुग्राम से सांसद हैं राव इंद्रजीत सिंह। उस गुरुग्राम लोकसभा के अंदर जो 9 सीटें आती हैं विधानसभा की, उनमें 4 सीटें गुरुग्राम की हैं, गुरुग्राम, बादशाहपुर, पटौदी और सोहना। और उनके अंदर 3 सीटें हैं नूंह जिले की। नूंह जिले की जो सीटें हैं वो नूंह है, फिरोजपुर झिरका और पुन्हाना। तो नूंह जिला तो अहीरवाल में आता नहीं, दक्षिण हरियाणा में तो है, लेकिन और मान लें कि नूंह जिला जो है वो में मुस्लिम बाहुल्य है और वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की दाल गलने की मुझे कोई उम्मीद दिखाई देती नहीं। और मुझे ही क्या, भारतीय जनता पार्टी के लोग भी जानते हैं कि उस इलाके में, नूंह के ज़िले में कुछ भी लेना, वोट लेना भी बहुत बड़ी बात है जो मिलेंगे उनको, और खासकर मुस्लिम समुदाय के।
जो हिंदू समुदाय के वोट हैं वो तो चलो मिल जाएंगे। बात मैं आपसे कर रहा हूं अहीरवाल, राव इंद्रजीत सिंह। तो गुरुग्राम जिले को आप अहीरवाल में गिन सकते हैं और 4 विधानसभा की सीटें हैं और राव इंद्रजीत सिंह की लोकसभा का हिस्सा। इन चारों सीटों पर राव इंद्रजीत सिंह चुनाव में जीते थे। गुरुग्राम और बादशाहपुर की तो बहुत बड़ी जीत थी। तो गुरुग्राम, बादशाहपुर, सोहना और पटौदी ये 4 विधानसभा सीटें हुई और फिर 2 विधानसभा सीटें उनके क्षेत्र में हैं रेवाड़ी जिले की, और वो है रेवाड़ी और बावल। तो 6 विधानसभा सीटें तो ये हुई, और इन 6 विधानसभा सीटों के बाद में फिर अगर आप चलते हैं तो फिर 5 विधानसभा सीट और बच जाती हैं। इन 6 के बाद में अगर आप चलते हैं तो 5 विधानसभा की सीट बचती हैं और 5 सीटों में 4 हो गई महेंद्रगढ़ जिले में। महेंद्रगढ़ जिले की जो विधानसभा सीटें हैं वो है महेंद्रगढ़, नारनौल, अटेली और नांगल चौधरी। और इसके साथ फिर एक सीट बची रेवाड़ी की जो रोहतक लोकसभा में है, कोसली। ये कुल मिलाकर के जो विधानसभा की सीटें बनी ये होती हैं 11, और इन 11 विधानसभा सीटों पर राव इंद्रजीत सिंह की निगाह है। यानी कि गुरुग्राम जिले की 4, रेवाड़ी की 3 और महेंद्रगढ़ की 4। इन 11 विधानसभा सीटों पर राव इंद्रजीत सिंह निगाह रखे हुए हैं। और राव इंद्रजीत सिंह की प्रेशर पॉलिटिक्स का ही ये एक पार्ट है कि जितने ज्यादा लोगों के टिकट दिलवा लेंगे उतना फायदा हो जाएगा। मैं आपको बताता चलूं कि 2014 के विधानसभा चुनाव में ये सभी 11 की 11 सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास थी, और जो 2019 का जो विधानसभा चुनाव हुआ, इन 11 सीटों में से भारतीय जनता पार्टी 3 सीटें हार गई, और जो हारी वो रेवाड़ी हुई और दूसरी हुई बादशाहपुर और तीसरी हुई महेंद्रगढ़। अब आपसे सिलसिलेवार बात कर लेते हैं कि राव इंद्रजीत सिंह की प्रेशर पॉलिटिक्स का क्या जुगाड़ है, क्या मायने हैं, उसके क्या रिजल्ट होंगे। राव इंद्रजीत सिंह अपने भाषणों में आजकल कह रहे हैं कि हमारी तो उम्र हो चुकी, अब हमने युवाओं को आगे बढ़ाना है। यानी कि वो इशारे इशारे में संदेश दे रहे हैं कि उनकी बेटी आरती राव का नंबर लगना चाहिए। कह रहे हैं कि आरती राव को चुनाव लड़ाना है। और मैं बता दूं आपको दोस्तों कि आरती राव के लिए कई बार चलता रहा है कि अगर उनको विधानसभा का टिकट नहीं भी मिला तो भी वो चुनाव लड़ेंगी, चाहे वो निर्दलीय लड़ें। ये आरती राव अपने बयानों में खुद भी कह चुकी हैं। आरती राव के लिए वो सीट कौन सी सोचते हैं राव साहब, राव इंद्रजीत? पहले वो रेवाड़ी के लिए अड़ते थे 2019 के चुनाव में, 2014 के चुनाव में, लेकिन अब जब 2024 है तो राव इंद्रजीत सिंह की जो आरती के लिए निगाह है वो बादशाहपुर पे सबसे पहले है। बादशाहपुर के बाद उनकी जो निगाह है वो आती है रेवाड़ी पर, और रेवाड़ी के बाद जो उनकी तीसरी निगाह पड़ती है वो पड़ती है कोसली पर। ये 3 विधानसभा सीटें हैं।
इन 11 में मैं आपको बता दूं कि 2 सीटें रिजर्व हैं, आरक्षित अनुसूचित जाति के लिए, एक बावल और एक पटौदी। अब आपको विस्तार से बताते हैं कि इन 11 विधानसभा सीटों में से राव inderjit singh की नज़र कौन कौन सी सीट पर है। सबसे पहले बात गुरुग्राम की कर लें तो गुरुग्राम जिले की जो विधानसभा सीटें हैं 4, उसमें सबसे पहले गुरुग्राम को ले लें तो गुरुग्राम के आजकल सुधीर सिंगला विधायक हैं। गुरुग्राम के अंदर अहीरवाल का मतदाता कम है, गुरुग्राम में पंजाबी मतदाता बड़ी संख्या में है, अग्रवाल मतदाता भी है, फिर यहाँ पर प्रवासी मतदाता भी है, पूर्वांचल का मतदाता भी है, यानी कि गुरुग्राम मिनी इंडिया है। वहाँ पर देश के हर कोने के मतदाता हैं और जो वहाँ पर जो विधायक बनते रहे, चुने जाते रहे, उनके अंदर पंजाबी बनिया समाज के अगर एक कटारिया साहब को छोड़ दें बीच में तो ज़्यादातर यही लोग बनते रहे, या गोपीचंद गहलोत बने एक बार, यानी कि एक दो बार जाट समाज के नेता बन गए, बाकी ज़्यादातर यहाँ से पंजाबी बनिया नेता ही चुनाव जीतते रहे हैं। स्वर्गीय धर्मवीर गाबा यहाँ से चुनाव जीतते रहे, यहाँ से सीताराम सिंगला चुनाव जीतते रहे और आजकल सीताराम सिंगला के बेटे हैं सुधीर सिंगला। गुरुग्राम विधानसभा सीट पर इसलिए rao inderjit singh का ज़्यादा दावा नहीं है। दूसरी विधानसभा सीट है सोहना। सोहना से आजकल विधायक हैं कंवर संजय सिंह, भारतीय जनता पार्टी के पुराने कार्यकर्ता हैं, वो भी ठाकुर सूरजपाल के बेटे हैं, इस समय राज्य मंत्री हैं। टिकट संजय सिंह को मिलेगा या नहीं इस बात पर मैं चर्चा नहीं कर रहा हूं, लेकिन सोहना पर भी rao inderjit singh की ज़्यादा निगाह नहीं है, क्योंकि सोहना विधानसभा सीट में भी अहीर मतदाता बड़ी संख्या में नहीं है। यहाँ पर गुजर मतदाता हैं, यहाँ पर मेव मुस्लिम मतदाता भी लगभग 45-48% के आसपास तक हैं, इसलिए सोहना पर भी नज़र नहीं है। जिस सीटों पर गुरुग्राम जिले में नज़र है राव साहब की, वो है पटौदी और बादशाहपुर। पटौदी विधानसभा सीट से 2014 में चुनाव जीती थी बिमला चौधरी, वो समर्थक थी rao inderjit singh की। और 2019 के चुनाव के लिए मनोहर लाल ने तैयार कर दिया यहां पर सत्यप्रकाश जरावता को। सत्यप्रकाश जरावता भारतीय जनता पार्टी के वर्कर कहे जा सकते हैं, मनोहर लाल के समर्थक थे और वो चुनाव जीत गए। बताया जाता है कि रामपुरा हाउस, आपको बता दूं रामपुरा हाउस की पहचान rao inderjit singh और राजा परिवार से ही है। रामपुरा हाउस के बिना पहले पटौदी कोई चुनाव जीतता नहीं था, ये चर्चाएं होती थी, लेकिन मनोहर लाल ने अपने जो कार्यशैली थी, जो उनका कुशाग्रता थी उनकी, जो उसके चलते rao inderjit singh को डेंट दे दिया था और यहाँ से चुनाव जीत गए थे सत्यप्रकाश जरावता। अब नज़र पटौदी पर भी है राव साहब के द्वारा कि पटौदी भी किसी अपने आदमी को दिलवा लें। उसके बाद बादशाहपुर, 2014 में यहां से चुनाव जीते थे राव नरवीर सिंह।
rao inderjit singh के कट्टर विरोधी, और 2019 में यहां से चुनाव जीते थे दौलताबाद, राकेश दौलताबाद निर्दलीय, उनका देहावसान हो चुका है, स्वर्गवास हो गया उनका। दिवंगत राकेश दौलताबाद भारतीय जनता पार्टी को समर्थन तो देते रहे, लेकिन उनकी BJP से पटरी कोई ज़्यादा बैठी नहीं थी। उनकी धर्मपत्नी भी अब तैयारी कर रही हैं। अब अगर बात कर ले बादशाहपुर की, तो बादशाहपुर में राव साहब बड़े अंतर से चुनाव जीते थे लोकसभा में, 1 लाख से ज़्यादा वोटों से चुनाव में आगे रहे थे। राज बब्बर को उन्होंने बादशाहपुर विधानसभा में जो हराया था। और बादशाहपुर विधानसभा सीट पर राव साहब अपनी बेटी को भी लड़वाना चाहते हैं, आरती राव को, इसलिए उनकी नज़र है कि बादशाहपुर भी उनकी सहमति के बिना ना दी जाए। लेकिन दूसरी तरफ बादशाहपुर के अंदर रोड़ा ये है कि वहाँ जवाहर यादव, वो संघ के भी कार्यकर्ता है, मनोहर लाल के बहुत नज़दीकी हैं, वो भी चुनाव की तैयारी कर रहे हैं। और राव नरवीर सिंह जो पूर्व मंत्री हैं और राव साहब के यानी कि राजा साहब के कट्टर विरोधी, वो भी तैयारी कर रहे हैं। लेकिन इन दो सीटों पर जो मैं आपको बता रहा हूं, जिन सीटों पर राव साहब की नज़र है, तो 11 में सबसे पहले दो, बादशाहपुर और पटौदी, राव इंद्रजीत चाहते हैं कि मेरे समर्थकों को मिले। अब आपसे बात कर लेता हूं मैं महेंद्रगढ़ की। महेंद्रगढ़ जिले के अंदर जो 4 विधानसभा सीटें हैं, महेंद्रगढ़ से पंडित रामविलास शर्मा चुनाव जीते थे 2014 में, 2019 में चुनाव हार गए और यहां से कांग्रेस चुनाव जीत गई रावदान सिंह। अब 2024 के चुनाव के लिए पंडित रामविलास शर्मा फिर तैयारी में है, फिर से तैयारी में है। और रामविलास शर्मा से राव inderjit singh की कोई लड़ाई भी नहीं है, उनकी ट्यूनिंग ठीक है, ठीक ठाक पड़ती है। रामविलास शर्मा तो राव साहब को, राजा साहब को मुख्यमंत्री बनाने तक की बात कई बार कर चुके हैं, इसलिए महेंद्रगढ़ में कोई टसल है नहीं। राव साहब का अगर पसंद भी होगी, अगर रामविलास शर्मा को टिकट मिलेगी तो उन्हें कोई ऐतराज़ नहीं, उनकी मदद भी करेंगे। अगली जो विधानसभा सीट है महेंद्रगढ़ के अंदर ही, वो आती है नांगल चौधरी। नांगल चौधरी से विधायक हैं आजकल राव अभय सिंह, सेवानिवृत्त नौकरशाह हैं, IAS अधिकारी थे वो पहले, नौकरी से सेवानिवृत्ति के बाद में वो राजनीति में आए। 2014 और 2019 दोनों टर्म में वो विधायक बने। 2014 में तो उनको राव साहब ने, राजा साहब ने मंत्री बनने नहीं दिया। 2019 में भी बहुत दिन रोका, लेकिन बाद में मनोहर लाल के वो नज़दीक थे, आजकल भी सरकार में राज्य मंत्री का कार्यभार संभाले हुए हैं। तो राव अभय सिंह की टिकट भी कटना राजा साहब के लिए बड़ी मुश्किल है, चुनौती है, और इसलिए राजा साहब वहां निगाह नहीं रखेंगे, इसलिए उसको भी छोड़ देंगे। वो दो विधानसभा सीटें हैं, नारनौल और अटेली। नारनौल से विधायक हैं आजकल ओम प्रकाश यादव, एसडीओ साहब के नाम से मशहूर हैं। पिछले दिनों यादव साहब के बेटे का देहावसान हो चुका, बहुत दुख की बात है। तो ओम प्रकाश यादव के एरिया में एक बार सभा करने गई थी आरती राव, और उन्होंने वहां बोल दिया था कि अब हमारी बारी है, यूथ की बारी है, युवाओं को आगे बढ़ना चाहिए। राजा साहब का वहां कैंडिडेट कौन हो सकता है कह नहीं सकते, लेकिन वहां नज़र पूरी है। ओम प्रकाश यादव भी हालांकि राव साहब के बहुत नज़दीक थे, लेकिन धीरे धीरे जो राजा साहब के नज़दीकी लोग थे वो भारतीय जनता पार्टी के अन्य नेताओं के भी नज़दीक होते गए, मनोहर लाल के भी नज़दीक होते गए, अब नायब सिंह सैनी के नज़दीक भी हैं। और जो चौथा नाम मैं आपको बताऊं, जो महेंद्रगढ़ जिले के जो विधायक है, वो सीट है अटेली, मंडी अटेली भी कहा जाता है उसको, और अटेली के विधायक हैं सीताराम यादव। सीताराम यादव भी राव साहब के नज़दीकी हुआ करते थे, लेकिन मैंने जो आपको बताया कि अब राव साहब चाहते हैं कि न्यारे नूर उनके कैंडिडेट हों जिन पर BJP का ठप्पा कम हो और वो राजा साहब के ज़्यादा मानने वाले हों। तो यानी कि आप मान लें कि महेंद्रगढ़ की 4 में से 2 सीटें जिन पर राजा साहब की सीधी नज़र है और उनमें वो चाहते हैं कि उनके कैंडिडेट हों, वो है नारनौल और अटेली। अब बात करते हैं आपसे रेवाड़ी की। रेवाड़ी जिले में 3 विधानसभा सीटें हैं। रेवाड़ी की पहली सीट सबसे पहले रेवाड़ी, रेवाड़ी से राजा साहब राव साहब खुद भी विधायक रहे हैं और रेवाड़ी के लिए वो पिछले 2014 और 19 में अपनी बेटी आरती राव के लिए, शूटर बेटी के लिए खूब ट्राई करते रहे, टिकट मिला नहीं। 2014 में तो रणधीर सिंह कापड़ीवास को टिकट मिला, रणधीर सिंह कापड़ीवास चुनाव जीत गए। हालांकि वो भी राव साहब के कभी नज़दीकी थे, लेकिन बाद में उन्होंने आंखें दिखाने शुरू कर दी राव साहब को, इसलिए 2019 में रणधीर सिंह कापड़ीवास का टिकट कट गया तो वो चुनाव मैदान में आज़ाद उतर गए और सुनील मूसेपुर को टिकट दिलवा दिया rao inderjit singh ने। सुनील मूसेपुर चुनाव हार गए कैप्टन अजय यादव के बेटे चिरंजीव राव से, लेकिन मार्जिन कोई बहुत ज़्यादा नहीं था। और अब वहां पर यानी कि जो 2024 है, क्योंकि इधर तो रणधीर सिंह कापड़ीवास BJP में वापस आ चुके, उनका जो निष्कासन था वो रद्द हो गया और BJP में उनकी वापसी हो गई। और सुनील मूसेपुर भी rao inderjit singh से ज़्यादा बड़े समर्थक हो गए भारतीय जनता पार्टी के। BJP के हर फंक्शन कार्यक्रम के अंदर उनकी चुपचाप से जो चली थी पैठ वो बड़ी हो गई। राव साहब चाहते हैं कि रेवाड़ी में भी उनका ही कैंडिडेट हो। अब अगली विधानसभा सीट लें तो वो आती है बावल, और बावल से विधायक हैं डॉक्टर बनवारी लाल, कैबिनेट मिनिस्टर हैं हरियाणा सरकार में। डॉक्टर बनवारी लाल rao inderjit singh के कभी बहुत नज़दीक थे, नज़दीक तो आज भी हैं, चाहे वो लोकसभा चुनाव हो या सबके अंदर दिखा, लेकिन बनवारी लाल भी जितना नज़दीक इंद्रजीत जी के हैं उससे कहीं ज़्यादा नज़दीक वो पार्टी आला कमान, BJP का नेतृत्व मनोहर लाल, नायब सैनी, इनके नज़दीक भी पहुंचते गए। बड़ी बात यह है कि बावल के अंदर अभी भी भारतीय जनता पार्टी के अगर चेहरे के रूप में मजबूती आती है तो बनवारी लाल बहुत मजबूत दिखते हैं।
लेकिन बावल सीट भी चाहते हैं rao inderjit singh कि उनके समर्थक को मिले। अब क्या वो बनवारी लाल ही समर्थक रखेंगे या चेंज कर देते हैं, ये निगाह बावल पर रहेगी। और अब अंतिम विधानसभा कोसली। कोसली विधानसभा आती है रोहतक लोकसभा के अंदर। रेवाड़ी जिले की जो सीट है कोसली तीसरी, वो रोहतक में आती है। कोसली सीट ऐसी है कि जिसने 2019 में दीपेंद्र हुड्डा को सांसद का चुनाव हरा दिया था। दीपेंद्र हुड्डा और सीटों पर चुनाव जीतते गए, लेकिन कोसली में आकर के उनको ऐसा डेंट लगा, 76-77 हजार वोट से यहां पर हार गए थे वो। लेकिन अब की बार कोसली दीपेंद्र हुड्डा चुनाव जीत गए 2 वोट से सिर्फ। उम्मीद नहीं थी लोगों को, लोग समझते थे कोसली अब भी नहीं जीत पाएंगे दीपेंद्र, लेकिन जो चुनाव परिणाम आया 2024 का लोकसभा का, उसमें वो 2 वोट से चुनाव जीत गए, यानी कि 76,000 वोटों का उन्होंने जो डिफरेंस था उसे कवर कर लिया। राजनीतिक गलियारों में चर्चा होती है कि इसके पीछे राव साहब का, राजा साहब का भी सहयोग था। मैं आपको बता दूं, rao inderjit singh चुनावी सभा करने कोसली में गए थे डॉक्टर अरविंद शर्मा के लिए, नितिन गडकरी आए थे उस सभा में, और उस सभा के अंदर rao inderjit singh ने यह बोल दिया था कि एक दीपेंद्र हुड्डा को हराने के लिए सारी भाजपा आ रही है। राजनीति के अंदर दोस्तों इशारे बहुत होते हैं। खैर, बात विधानसभा ही कर रहा हूं मैं। लोग ये कहते हैं कि कोसली विधानसभा सीट जहां से लक्ष्मण सिंह यादव विधायक हैं, राजा साहब की नज़र वहां भी है और वहां अपनी बेटी के बारे में भी सोचते हैं वो। तो 11 में से 7 सीट rao inderjit singh चाहते हैं कि उनके समर्थकों को मिलें, यानी कि 2 महेंद्रगढ़ की छोड़ करके और 2 गुरुग्राम की छोड़ करके। बाकी तो बात की बातें हैं कि भिवानी और नूंह जिला जो उनके कर्म क्षेत्र में आता है वहाँ क्या उनकी स्थिति है, वहाँ क्या चाहते हैं। लेकिन इन जो अहिरवाल की 11 में से 7 सीट राव इंद्रजीत चाहते हैं, और अगर 7 सीट उनको मिल जाती है, 7 विधायक उनके बन जाते हैं, तो फिर वो अपनी प्रेशर पॉलिटिक्स का हिस्सा चला सकेंगे। आपको क्या लगता है कि rao inderjit singh की जो प्रेशर पॉलिटिक्स है, क्या ये भारतीय जनता पार्टी आला कमान पर चलेगी? आपको क्या लगता है कि क्या भारतीय जनता पार्टी आला कमान इन 7 सीटों को rao inderjit singh के हवाले कर देगा? और आपको क्या लगता है कि क्या आपकी बार भी दक्षिण हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी को वही सफलता मिलेगी जो उनको 2014 और 19 में मिली थी? कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।